डियर स्टूडेंट्स, पिछले सेशन में मैंने आपको फाइलम एस्कहेलमिन्थीस या निमेटहेलमिन्थीस का क्लासिफिकेशन और कैरेक्टर समझाया था। इस फाइलम में एक क्लास निमाटोडा है जिसमें कई तरह के पैरासाइटिक वर्म्स पाए जाते हैं। उसी में एक है Ascaris lumbricoides, जिसे आप कॉमन round worm या कॉमन जाइंट round worm कह सकते हैं, क्योंकि ये 25 से 30 सेंटीमीटर तक लंबा इंटेस्टाइनल वर्म है, हमारे इंटेस्टाइन में पलने वाला वर्म है। अब क्लासिफिकेशन समझाते समय आपको बताया गया था कि एल एच हाइमन ने एस्कहेलमिन्थीस फाइलम को फाइलम का दर्जा दिया था, लेकिन बाद में लोग इसे सुपर फाइलम कहने लगे। इसलिए जो क्लास निमाटोडा था उसका प्रमोशन फाइलम में हो गया और उसके अंदर का सब क्लास जिसके एस्केरिडीडा कहा जाता है, उसमें यह एस्केरिस नाम का जीनस है और इसे लुम्ब्रिकस नाम के अर्थवर्म से मिलते जुलते मॉर्फोलॉजी के कारण Ascaris lumbricoides नाम दिया गया। इस वर्म को जमाने से लोग जानते थे, लेकिन बायोलॉजी की दृष्टि से न तो इसे नाम दिया गया था और न तो इसके लाइफ साइकिल का स्टडी किया गया था। एडवर्ड टाइसन ने 1683 में पहली बार इसे डिस्क्राइब किया और यह नाम Ascaris lumbricoides लीनियस ने दिया। ब्रेटन रैंसम और विंथ्रॉप फॉस्टर ने 1917 में इसके लाइफ साइकिल का अध्ययन किया, यानी कि हम इसके जीवन चक्र को लगभग सौ साल से जान रहे हैं। तो आइए हम लोग इसे डिटेल में समझें। जब आप एस्केरिस को, जो अक्सर बच्चों के स्टूल के साथ बाहर आता है, आप सेपरेट करके वॉश करके देखिएगा तो ये round worm काफ़ी लंबे अर्थवॉर्म की तरह सिलिंड्रिकल आगे पीछे नुकीले दिखाई पड़ेंगे। यह क्रीमी व्हाइट कलर का या कभी-कभी लाइट ब्राउन कलर का होता है, जिसके दोनों छोर नुकीले हैं। एक तरफ माउथ और दूसरे तरफ इसका टेल पार्ट है। यह दो एस्केरिस है, दोनों को ध्यान से देखिए तो आपको इसमें एक सामान्य अंतर मिलेगा। एक बड़े वाले वर्म में पिछला हिस्सा टेल थोड़ा मुड़ा है, लेकिन इस छोटे वाले वर्म की तरह गोल लिपटा हुआ नहीं है। तो पहला वाला वर्म ये फीमेल है और ये दूसरा वाला वर्म मेल है। इस मेल का माउथ यहाँ है और इस कर्व हिस्से में इसका एनस क्लोएका के रूप में पाया जाता है। फीमेल का उल्टा डायरेक्शन में दिखलाया गया है, माउथ नीचे है और इसका एनस इस कर्वेचर वाले पार्ट में दिखाई पड़ता है। हम एक आर्टिस्टिक डायग्राम के थ्रू इसकी रचना को मॉर्फोलॉजिकली समझ सकते हैं। यह है आर्टिस्टिक डायग्राम। माउथ के ठीक पीछे लगभग एक सेंटीमीटर की दूरी पर एक्सक्रीटरी पोर है, मेल और फीमेल दोनों में। फीमेल जेनाइटल एपर्चर इस फीमेल के लंबाई के वन थर्ड पार्ट में इस पोजीशन पर आप देख रहे हैं, एक छोटा सा एपर्चर है और एनस अंतिम छोर से थोड़ा पहले है। मेल में इस कर्व वाले हिस्से में क्लोएका है उसमें एनस और जेनाइटल एपर्चर एक साथ जुटकर खुलता है और उसके बगल में दो हुक है। इस तरह से एक नुकीले रचना का जोड़ा पाया जाता है जिसको पीनियल सीटा नाम दिया गया। यह मैटिंग के समय, कॉपुलेशन के समय फीमेल को होल्ड करने में, पकड़ने में मदद करने वाला एक हुक जैसी रचना है। अब हम लोग इन पॉइंट्स को एक एक करके फिर से समझें। जो फीमेल वर्म है उसकी लंबाई 20 सेंटीमीटर से 35 सेंटीमीटर तक हो सकती है और इसकी गोलाई या मोटाई 2 से 6 मिलीमीटर तक होती है। इन वर्म्स के एपिडर्म पर एक मोटा क्यूटिकल का लेयर पाया जाता है और माउथ में तीन लिप्स हैं, एक वेंट्रल और दो डॉर्सोलेटरल। इन लिप्स के ऊपर छोटे-छोटे महीन टीथ जैसी रचना पाई जाती है। इनमें पूर्ण विकसित डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है, एलिमेंट्री कैनाल है। एक्सक्रीटरी एपर्चर आगे से लगभग एक सेंटीमीटर पहले यानी माउथ के पीछे है, वेंट्रल सरफेस की ओर, और जेनाइटल एपर्चर आगे से एक तिहाई दूरी पर, वह भी वेंट्रल सरफेस की ओर है। तो बाहर से आप इसके माउथ को, एक्सक्रीटरी एपर्चर को, जेनाइटल एपर्चर को आसानी से पहचान सकते हैं। अंतिम छोर पर थोड़ा पहले एनस का ओपनिंग है, एकदम टर्मिनल ओपनिंग नहीं होता है। They have a pair of tubular genital duct, the apical part of which serve as ovary, hence called telogonic. अंदर में इनका जो जेनाइटल सिस्टम है वह दो नलियों से बना हुआ है। इन नलियों का सबसे ऊपर का हिस्सा ओवरी का काम करता है और बाकी हिस्सा ओविडक्ट का काम करता है। ये दोनों ओविडक्ट आपस में जुटकर वेजाइना और यूटेरस का निर्माण करते हैं। पहले एक वाइडर स्पेस यूटेरस का, उसके बाद एक पतली नली वेजाइना का है जो फीमेल जेनाइटल एपर्चर तक फैला रहता है।
जो फर्टिलाइज्ड एग स्टूल में मिलते हैं वे थोड़े ओवल हैं और इनका आकार 40 माइक्रोमीटर के करीबन चौड़ाई में और 65 माइक्रोमीटर के लगभग लंबाई में है। The eggs are brown और yellow brown and they have a thick shell. तो ये अंडे उजले या हल्के भूरे होते हैं। हवा में ज़्यादा देर छोड़ने पर इनका कलर डार्क होने लगता है और इनके ऊपर एक मोटा सा शेल यानी खोल पाया जाता है। अब मेल में क्या होता है तो मेल, मेल स्मॉलर है, मैक्सिमम 30 सेंटीमीटर लंबा और पिछला हिस्सा गोल कर्व हो गया है and contains a sub terminal cloaca. Its posterior end is curved and contains a sub terminal cloaca, यानी कि अंतिम छोर से थोड़ा पहले क्लोएका पाया जाता है, into which anus and genital apertures open together. तो फीमेल एस्केरिस में क्लोएका नहीं होता है और मेल एस्केरिस में क्लोएका होता है। फीमेल में एक्सक्रीटरी, जेनाइटल और एनस ये तीन अलग-अलग ओपनिंग है। जेनाइटल ओपनिंग आगे से एक तिहाई दूरी पर है, लेकिन मेल में जेनाइटल एपर्चर एनस के साथ जुटकर क्लोएका बनाता है और पीछे के कर्व वाले हिस्से में खुलता है। They have a pair of penial seta also in front of the cloaca. Cloaca के ठीक सामने एक जोड़ा नुकीला हुक की तरह पीनियल सीटा पाया जाता है। They have a single tubular genital duct. The apical part forms testis and remaining part acts as a sperm duct or vas deferens. Female के विपरीत मेल में एक ही ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है जिसके छोर पर टेस्टिस का काम हो रहा है, स्पर्म बन रहा है और बाकी हिस्सा स्पर्म डक्ट है। अब लाइफ साइकिल कैसा है? The life cycle of nematodes involve 5 stages, 4 larval stages and finally the adult stage.
Adult worms reside in the upper part of small intestine where they survive on pre-digested food. इसका एडल्ट इंटेस्टाइन के ऊपरी हिस्से में रहता है और जो भोजन हमारे इंटेस्टाइन में पचता है उसी पचे या अधपचे भोजन को यह ग्रहण करता है। आमतौर से इसे अपना डाइजेस्टिव ग्लैंड नहीं है, इसलिए हमारे द्वारा पचाए हुए भोजन से ही यह अपना न्यूट्रिशन, अपना पोषण प्राप्त करता है। The worms make themselves into an S shape and press against the epithelium of the intestine while moving against the peristalsis to keep them in the small intestine. अब इस सेंटेंस को ध्यान से समझिए। हमारा फूड पेरिस्टालसिस के कारण आगे से पीछे की ओर खिसकता है, तो एस्केरिस भी फूड के साथ लिपट कर पीछे की ओर चला जाएगा और लार्ज इंटेस्टाइन होकर बाहर पास कर जाएगा, तब तो हम सेफ हो गए, सुरक्षित हो गए। लेकिन ऐसा नहीं होता है। जिस वेलोसिटी से पेरिस्टालसिस के कारण फूड पीछे की ओर जा रहा है, लगभग उतनी ही वेलोसिटी से यह एस्केरिस इंटेस्टाइन की दीवार में चिपक कर खुद अपने आप को आगे की ओर ले जाता है। तो रिलेटिव मोशन हो गया जीरो। जहां यह पहले था वहीं हमेशा रहेगा। तो इसमें आगे की ओर मूव करने की संभावना रहती है। यही कारण है कि कभी-कभी जब लोग खाली पेट रहते हैं, कोई लिक्विड डाइट लेते रहते हैं, तो यह अपर इंटेस्टाइन से निकलकर डिओडिनम होते हुए स्टोमक में चला जाता है और कई बार वोमिटिंग के द्वारा यह मुंह होकर के बाहर निकल जाता है। अब चूंकि ये मेल और फीमेल अलग-अलग हैं तो क्रॉस फर्टिलाइजेशन होगा। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है। स्पर्म्स वेजाइना होते हुए यूटेरस में और वहाँ से ओविडक्ट में ऊपर की ओर एसेंड करते हैं, जबकि एग्स टेस्टिस से निकलकर ओविडक्ट होते हुए यूटेरस की ओर आता है। तो बीच में जहाँ भी ये दोनों गैमीट मिल जाएं, ओविडक्ट या यूटेरस में, वहीं फर्टिलाइजेशन हो जाएगा।
Fertilization is internal in the uterus और oviduct. The female worm lays eggs and she can produce up to 200,000 eggs per day, यानी 2 लाख अंडे प्रतिदिन ये देती है। These eggs are fertilized but not embryonated and the eggs are passed out with faeces. ये एग फर्टिलाइज्ड हैं जो बाहर निकल रहे हैं। फर्टिलाइजेशन के तुरंत बाद इनके ऊपर एक कवर या शीथ का निर्माण कर दिया जाता है। अब इसमें जो जायगोट है उसका डिवीजन शुरू होने वाला है, लेकिन उसमें एम्ब्रायो बनने में काफ़ी समय लगेगा। यह स्टूल के साथ बाहर जब डिपॉजिट हो जाता है, किसी खुली भींगी जगह पर यह डिपॉजिट हो जाता है, तो वहाँ धीरे-धीरे 2 से 4 सप्ताह में एम्ब्रायोजेनेसिस होता है। The fertilized egg develop in faeces deposited in the soil. The eggs can survive many months before embryogenesis starts, but they need a moist aerobic environment to develop. The process of embryogenesis takes 2 to 4 weeks. अब दो तरह की बात है। सामान्य रूप से 2 से 4 सप्ताह में यह एम्ब्रायो का निर्माण कर लेता है, लेकिन अगर इसे फेवरेबल कंडीशन नहीं मिलता है तो बहुत लेट से कई महीने के बाद एम्ब्रायोजेनेसिस होता है। और मज़ेदार बात यह है कि इसके जो एग्स हैं वह एनवायरमेंटल कंडीशन में बड़े ही रेजिस्टेंट माने जाते हैं, काफ़ी समय तक मिट्टी में पड़े रह सकते हैं। कुछ लोगों का ऐसा विश्वास है कि एक साल तक ये अविकसित अवस्था में मिट्टी में पड़े रह सकते हैं। The eggs are only infective once they are embryonated and have larva in them. अंडे के अंदर ही लार्वा विकसित होगा और लार्वा के ऊपर एक पतला सा थीका, मेम्ब्रेन का बना हुआ पतला सा खोल है। तो जब लार्वा बड़ा होने लगता है तो यह खोल उसके ग्रोथ को रोकता है, इसलिए अपने लाइफ टाइम में यह 4 बार मोल्टिंग करता है, अपना कवर यानी थीका उतार देता है और तब फिर विकसित होने लगता है। इसी बीच दोबारा थीका का निर्माण हो जाता है। First molting takes place within egg shell and the embryonated eggs become infective.
तो अंदर ही सेल डिवीजन के द्वारा धीरे-धीरे इसका एम्ब्रायनिक डेवलपमेंट होता है, जिससे कि एक लार्वा बनता है और उस लार्वा का पहला मोल्टिंग अंडे के अंदर ही होता है, जिससे सेकेंड स्टेज लार्वा बनता है। यह second stage larva infective stage संक्रामक अवस्था कहलाता है। The infective egg must be swallowed to complete the life cycle of Ascaris lumbricoides. अगर यह मिट्टी में यूँ ही पड़ा रह जाए तो 10, 15, 20 दिन के अंदर यह मर जाएगा, लेकिन अगर यह किसी तरह से भोजन पानी के साथ मुंह होते हुए स्टमक और इंटेस्टाइन में चला आए, तब इसका आगे विकास यानी तीसरा चौथा स्टेज लार्वा का निर्माण होने लगता है। Bile salts and alkaline enteric juice of the small intestine stimulate the release of larva from eggs. This second stage larva, named as rhabditiform, then travel from small intestine to liver. Egg cell को डाइजेस्ट करने का काम थोड़ा स्टमक के एसिड और एंजाइम की मदद से, तो बाकी पैंक्रियाज के एंजाइम्स की मदद से होता है। अब धीरे-धीरे जब एग सेल गलने लगता है तो इससे लार्वा यानी जुवेनाइल लार्वा बाहर आते हैं। इस लार्वा का वास्तविक नाम रेब्डाइटिफॉर्म है। जुवेनाइल लार्वा का मतलब हुआ तुरंत जन्म लेने वाला। अंडे से निकलकर जो लार्वा जन्म लिया, नवजात लार्वा को जुवेनाइल लार्वा कहा गया। यह थोड़ा नोटोरियस है, यह स्थिर वहीं पर पड़ा नहीं रहता है, बल्कि यह इंटेस्टाइन की दीवार में छेद कर ब्लड में चला आता है और हिपैटिक पोर्टल वेन के द्वारा बहते हुए यह लीवर में चला आता है। तो इस तरह से सेकेंड स्टेज लार्वा इंटेस्टाइन से लीवर में चला आता है। अब लीवर से निकलकर यह फिर हार्ट की ओर जाता है। इसी बीच संभवतः सेकेंड मोल्टिंग होता है। अब थर्ड स्टेज लार्वा हार्ट से निकलकर लंग्स की ओर जाता है और लंग्स के एपिथेलियम को छेद कर उसके एल्वियोलाई में चला आता है।
लंग्स और माउथ के बीच यह अपना चौथा मोल्टिंग करता है। जब यह एल्वियोलाई के अंदर इधर उधर घूमता है तो उससे सुरसुरी यानी इरिटेशन होती है और सूखी खांसी उत्पन्न होती है। अब यहाँ समझिए कि यदि किसी आदमी के खांसने से उसके मुंह में कफ आ जाए, गाढ़ा म्यूकस चला आए, तो वह थूक देगा, स्पिट कर देगा और इससे वह लार्वा हवा में पड़ा पड़ा मर जाएगा। लेकिन अगर मुंह में कोई ऐसा गंदा पदार्थ नहीं आता है तो लोग अपने सलाइवा के साथ हमेशा सलाइवा को निगलते रहते हैं, तो सलाइवा के साथ यह फोर्थ स्टेज लार्वा दोबारा वापस स्टोमक और इंटेस्टाइन में निगल लिया जाएगा। तो बहुत सारे लार्वा इस माइग्रेशन पाथ को पूरा नहीं कर पाते हैं। कुछ लार्वा माउथ में आने के बाद स्पिट कर दिए जाते हैं और बाकी बचे लार्वा फिर वापस स्टोमक और इंटेस्टाइन में आते हैं। एग से निकलकर दोबारा निगले जाने तक लगभग 60 दिन का समय लगता है। 58 टू 60 डेज टाइम इसके माइग्रेशन में लगता है। यह एक जटिल क्रिया है और शायद इसके माइग्रेशन का कारण लार्वल डेवलपमेंट के लिए ऑक्सीजन की उपलब्धता है। ब्लड का ऑक्सीजन इंटेस्टाइन से इसे अपनी ओर आकर्षित करता है और लंग्स का ऑक्सीजन ब्लड से एल्वियोलाई की ओर इसे आकर्षित करता है। इसलिए चौथा मोल्टिंग के बाद इसके ग्रोथ की आवश्यकता खत्म हो जाती है और अब वह जब दोबारा निकला जाएगा तो सीधे एडल्ट में परिणत हो जाएगा, बदल जाएगा और एनारोबिक रेस्पिरेशन करने लगेगा। Therefore, the migrating phase is also known as blood lung phase. With coughing, they come into mouth. The larvae are then swallowed and they pass once again to a small intestine. There they molt finally and four time and develop into adult worm. चौथा मोल्टिंग लंग्स में, माउथ में कहीं पर हो रहा है और निगले जाने के बाद ये सीधे बड़ा होते हुए एडल्ट में कन्वर्ट कर जाएंगे। अब पांचवा मोल्टिंग नहीं होगा।
इसका मतलब थीका के बदले एडल्ट में थिन क्यूटिकल का विकास होगा। The adult worms can live up to one year and the females can lay eggs in the small intestine regularly. However, Ascaris lumbricoides cannot reproduce in intestine and it can only lay eggs that are not yet infective. पूरा रिप्रोडक्शन की क्रिया, पूरे ग्रोथ की क्रिया इंटेस्टाइन में नहीं हो सकती है। फर्टिलाइजेशन के बाद यह अंडे उत्पन्न करती है, वह अंडा सीधे विकसित होकर एडल्ट नहीं बना सकता है। उसे किसी न किसी तरह स्टूल के साथ बाहर आना है और बाहर आने के बाद इसमें एम्ब्रायोनिक डेवलपमेंट होगा और बाद में इस एम्ब्रायोनेटेड एग को दोबारा निगला जाएगा। अब जैसे ये देखिए, यह शेल्ड एग है, यह बाहर मिट्टी में पड़ा रहा दो चार सप्ताह, महीने भर या कुछ महीने के बाद इसके अंदर लार्वा बना रेब्डाइटिफॉर्म। यह लार्वा एक बार मोल्टिंग करके सेकेंड स्टेज में चला आता है। अब इसको इन्फेक्टिव स्टेज बोलते हैं। एम्ब्रायोनेटेड एग्स आर इन्फेक्टिव. अब किसी तरह मुंह में यह आया, भोजन पानी के कंटामिनेशन के कारण और खासकर बच्चों के द्वारा मिट्टी लगे हुए गंदे हाथ से खाना खाने के कारण। यहाँ ये एडल्ट में कन्वर्ट किया कैसे? तो पहले लार्वा निकला, लार्वा ब्लड होते हुए लीवर में आया, लीवर से यह हार्ट में आया, हार्ट से यह लंग्स में आया और लंग्स से माउथ होते हुए जब दोबारा निकला गया तो यह वही लार्वा एडल्ट में कन्वर्ट कर गया। तो इस बीच के रास्ते में जब वह ब्लड से गुजर रहा है उस समय में कुछ लार्वा के मर जाने, मरने के बाद गला दिए जाने डाइजेस्टिव एंजाइम के द्वारा या फिर डब्ल्यूबीसी के द्वारा खा लिए जाने की घटना संभव है। इस लाइफ साइकिल को बहुत शॉर्ट में ऐसे दिखलाया गया कि यह इंटेस्टाइन है और इस इंटेस्टाइन से ये फीकस डिपॉजिट हुआ। इस फीकस में ये अंडे हैं, ये अंडे दोबारा खाए गए, फिर इंटेस्टाइन में आ गए।
और वहाँ से फेफड़े में गए, फेफड़े से फिर वापस स्टमक में आए और फिर ये फिर एडल्ट बन के रिप्रोडक्शन करने लगे। तो इस फिगर में बहुत ही मोटा-मोटी इशारा किया गया है, जितना इसके पहले वाले फिगर में एक एक स्टेप से समझाया गया है वैसा इस फिगर में नहीं समझाया गया है। इसलिए परीक्षा की दृष्टि से आप पिछले वाले डायग्राम पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। अब अगर राउंड वर्म पेट में पाए जाते हैं, कई लोगों में एक दो एस्केरिस है, कोई सिम्टम नहीं होता है, कुछ भी पता नहीं चलता है, तो बिना सिम्टम के आप दवाई भी नहीं कीजिएगा, इलाज भी नहीं कीजिएगा। Roundworms in lungs can cause coughing or gagging, wheezing or shortness of breath, aspiration pneumonia, blood in mucus, chest discomfort and fever. बहुत सारे लार्वा अगर ब्लड के द्वारा बह के लंग्स में आते हैं तो वो लंग्स की दीवार को घायल करते हैं। उसके इन्फेक्शन के कारण खांसी होती है, सांस लेने में कभी-कभी तकलीफ होने लगती है, न्यूमोनिया जैसा लक्षण उत्पन्न होता है। कई बार तो फेफड़ा इतना डैमेज हो जाता है कि ब्लड निकलने लगता है और फीवर इत्यादि होते हैं। तो ये सब इनके लार्वा के इन्फेक्शन का नतीजा है। अब राउंड वर्म वहाँ से जब दोबारा स्टमक और इंटेस्टाइन में चला आता है तो इसका असर डाइजेशन पर पड़ता है। It can cause nausea and vomiting. जब यह इंटेस्टाइन में कई सारा रहता है तो बार-बार मिचली और कै होने की शिकायत होती है। इर्रेगुलर स्टूल और डायरिया, पाचन क्रिया प्रभावित हो गई, भोजन ठीक से नहीं पचेगा तो बार-बार स्टूल डिस्चार्ज करना पड़ेगा, that is diarrhoea. Intestinal blockage, बहुत सारा अगर जमा हो जाए तो इंटेस्टाइन का रास्ता फंस जाता है, ब्लॉक हो जाता है, भोजन पीछे नहीं खिसकेगा, खाना खाने की इच्छा समाप्त हो जाएगी, पेट में दर्द होगा और कई बार इंटेस्टाइन की दीवार को यह घायल कर देता है जो जानलेवा हो जाता है, तो फिर सर्जरी के द्वारा इसे निकालना पड़ता है। बच्चों में वेट लॉस होना, विकास में बाधाएँ उत्पन्न करना, ठीक से विकसित नहीं होना बच्चे का, और बार-बार वह थूकते रहता है। कई बार तो बच्चे सोए में दांत को कटकट कटकट बजाते रहते हैं। मसल का किसी टॉक्सिक मटेरियल के कारण यह कंपन दांत बजने की शिकायत उत्पन्न करता है। Some people with a large infection may have other symptoms such as fatigue and fever. ज़्यादा इन्फेक्शन की स्थिति में कमजोरी, थकावट और बुखार भी उत्पन्न होता है। लेकिन पेट में दर्द की शिकायत, पेट खराब रहने की शिकायत, खाना खाने की इच्छा नहीं होना, मिचली होना, यह सामान्य लक्षण है। अब इसका ट्रांसमिशन कैसे हुआ? तो अगर खुली जगह पर फीकल डिस्पोजल होगा, बच्चे लैट्रिन जाएंगे तो वहाँ पर लैट्रिन दो चार पाँच दिनों के अंदर मिट्टी में मिक्स कर जाएगा। उसी में इसके अंडे पड़े हुए हैं जो कि भोजन और पानी के कंटामिनेशन के द्वारा हमारे माउथ में आएंगे। बच्चे ऐसी खुली जगह पर खेलते हैं, उसके हाथ में गंदगी लगती है, उसमें इसके अंडे भी शामिल हैं। अगर खूब अच्छी तरह हाथ नहीं साफ किया जाए तो ये अंडे मुंह होकर अंदर प्रवेश कर जाएंगे। Usually ascariasis is caused by directly or indirectly eating soil contaminated with feces carrying these egg. तो आमतौर से यह ओरली आता है फीकल मैटर्स से कंटामिनेटेड सॉइल के साथ, जिसमें इसके अंडे हैं। These eggs mature in body and adult female worms can then lay egg that come out in feces. अब लार्वा रिलीज होगा, माइग्रेट करेगा, लंग्स में जाएगा, फिर स्टमक और इंटेस्टाइन में लौटेगा, तब यह एडल्ट में कन्वर्ट करेगा। अब एडल्ट बनने के बाद यानी इन्फेक्शन के एक दो महीने के बाद जब यह मैच्योर हो जाएगी तो फीमेल फिर से अंडे उत्पन्न करने लगेगी। Infection with Ascaris egg is so common because the eggs are frequently found in environment due to poor sanitation practices. गांव के क्षेत्र में, अविकसित देश और राज्यों में खेतों और मैदानों में फीकल कंटामिनेशन होता है और इसलिए अगर सॉइल हैंड से कोई बच्चे मिट्टी लगे हुए हाथ से कोई बच्चा खाना खाता है, कोई भी चीज़ खाता है, तो वहाँ इसका इन्फेक्शन निश्चित रूप से हो जाएगा। Note however that in order for the eggs to be infective it should be embryonated. यानी डायरेक्ट एग बिना एम्ब्रायो बने इन्फेक्टिव नहीं होता है। The faeces must have been infected two to four weeks before it is ingested. तो बाहर फीकस डिस्चार्ज होने के दो से चार सप्ताह के बाद ही इसके अंदर एम्ब्रायो बनने की संभावना है, उसके बाद ही यह इन्फेक्टिव हो पाता है। It should be noted that Ascaris eggs are some of the most resistant existing microorganisms. Their hearty cell consists of four layers of secretions: ascaroside, chitinous, vitelline and uterine. Egg के बाहर पहला लेयर यूटेराइन सिक्रीशन से बनता है, उसके बाद दूसरा लेयर योक सेल से बनता है यानी विटेलाइन होता है। उसके बाहर तीसरे लेयर के रूप में काइटिन जैसा पदार्थ सिक्रीट किया जाता है और सबसे बाहर एस्केरिस का एक स्पेशल तरह का कंस्ट्रक्शन जो कार्बोहाइड्रेट से मिलता जुलता है, एस्केरोसाइड पाया जाता है। इन केमिकल्स के कारण हमारे इंटेस्टाइन के एंजाइम्स भी इस सेल को पूरी तरह से नष्ट नहीं कर पाते हैं और लार्वा पर हमारे डाइजेस्टिव एंजाइम का असर नहीं होता है। अब आपके मन में एक प्रश्न आता होगा कि न तो लार्वा न तो एडल्ट, इन दोनों को क्यों नहीं हमारा डाइजेस्टिव एंजाइम मार पाता है, किल करके डाइजेस्ट कर पाता है। तो जो भी पैरासाइट हमारी इंटेस्टाइन में रहता है, चाहे वह एंटामीबा क्यों न हो, वह कोई न कोई ऐसा केमिकल अवश्य निकालता है जो कि हमारे डाइजेस्टिव एंजाइम को खराब कर देता है, नष्ट कर देता है। तो उसे हम एंटी एंजाइम नाम देंगे। तो एंटी एंजाइम के कारण उसके संपर्क में आते ही हमारा डाइजेस्टिव एंजाइम खराब हो जाता है, इनइफेक्टिव हो जाता है, इसलिए वर्म के ऊपर इसका असर नहीं पड़ता है। लेकिन एंजाइम के इस डिनेचुरेशन के कारण, खराब हो जाने के कारण हमारा डाइजेशन भी प्रभावित हो जाता है, हम भोजन को ठीक से पचा नहीं पाते हैं। In fact Ascaris egg can survive for many years in the soil, और कई बार तो ऐसे अंडे कई साल तक जीवित रह जाते हैं। तो अब एस्केरिस के इन्फेक्शन को रोकने का क्या तरीका हो सकता है? तो लोकल लेवल पर हर जगह टॉयलेट की व्यवस्था हो, ओपन में डिफिकेशन, मल त्याग पूरी तरह से रोक दिया जाए। नाली, नाला, सेप्टिक टैंक इत्यादि का डेवलपमेंट किया जाए, विकास किया जाए, सुरक्षित किया जाए। और जहाँ कहीं ट्यूबवेल, कुआँ या तालाबों का पानी पिया जाता है तो पीने के पानी को अच्छी तरह से फिल्टर किया हुआ होना चाहिए, क्लोरिनेटेड होना चाहिए, जिससे कि वह विभिन्न प्रकार के जर्म्स से मुक्त हो जाए। और बच्चों को हमेशा यह समझाना चाहिए कि बिना अच्छी तरह से हाथ धोए कभी भी कोई भी भोजन नहीं लेना चाहिए। कुछ बच्चे खेलते खेलते भी मुंह में उंगलियां रख लेते हैं, उन्हें इस गंदी आदत से रोकना चाहिए। Vegetables and fruit etcetera should be washed with clean water. तालाब उलाब के पानी से सब्जी जैसी चीज़ों को धोना ठीक नहीं है, क्योंकि उस पानी के साथ सब्जी में विभिन्न प्रकार के पैरासाइट आकर चिपक जाते हैं। और घर में भी अगर हम ठीक से उसे वाश नहीं करते हैं या वाश करते हैं तब भी संभावना है कि कोई ना कोई पैरासाइट कुछ ना कुछ मात्रा में उसमें रह जाए। Potable water resources must be free of faecal contamination. तो लैट्रिन की व्यवस्था नदी तालाब को फीकल मैटर से मुक्त करने के लिए, सैनिटेशन सिस्टम को ठीक करने की व्यवस्था और पीने के पानी को शुद्ध करके पीने के लिए सप्लाई करने की व्यवस्था, यानी विकास के द्वारा ही हम इस तरह के इंटेस्टाइनल पैरासाइट से छुटकारा पा सकते हैं। अब ये पैरासाइट कुछ एक ही देश में सीमित नहीं है, ये दुनिया के लगभग हर हिस्से में, रूरल एरियाज में खासकर काफ़ी फैला है और एक से डेढ़ बिलियन लोग एस्केरिस के इन्फेक्शन से प्रभावित हैं। ये वर्म अपर इंटेस्टाइन में रहते हैं और अगर ये बिना लक्षण के हैं, उनके इन्फेक्शन का पता नहीं चलता है तो ट्रीटमेंट भी लोग नहीं करते हैं, तो फिर आगे ये अंडे देंगे और अगर ठीक से फीकल डिस्पोजल नहीं होता है तो फिर दूसरे लोगों में इन अंडों में जब लार्वा का विकास हो जाएगा तब इन्फेक्शन हो सकता है।
कभी-कभी बहुत बड़ी संख्या में एस्केरिस का जब इन्फेक्शन होता है, पूरा इंटेस्टाइन में यह लंबे लंबे आके जम जाता है, तो ऐसी स्थिति में भोजन नीचे की ओर खिसक ही नहीं सकता है। पेट में खूब जोर दर्द उत्पन्न होती है और तब सर्जरी के द्वारा उसे निकालना पड़ता है। ये देखिए किस तरह से ये आदमी पेट दर्द से परेशान है। क्यों दर्द है? तो उसके इंटेस्टाइन में यह एस्केरिस छेद कर रहा है, उसको घायल कर रहा है। बड़ी संख्या में अगर इस तरह से घायल करेगा तो पेशेंट पेट दर्द से परेशान रहेगा और यह वर्म भी स्टमक की दीवार, इंटेस्टाइन की दीवार को पार कर बड़ी कैविटी में चले चले आएंगे, जो जानलेवा हो सकता है। अब आप एग्जाम्पल के तौर पर देखिए कि ये इंटेस्टाइन को ऑपरेट करके निकालना पड़ा है, जिस हिस्से में इतना सारा एस्केरिस जमा है। इसे एक एक कर चुनकर प्लेट में रखकर डेमोन्स्ट्रेट किया गया कि देखिए कितनी बड़ी संख्या में इस व्यक्ति के अंदर एस्केरिस का इन्फेक्शन था, यानी कि वह एक गंदे एरिया में रहने वाला व्यक्ति था। वहाँ का ड्रिंकिंग वाटर में फीकल डिस्पोजल्स मिक्स कर जाते थे। वह व्यक्ति गंदे हाथ से खाना खाता था, इसलिए इतनी बड़ी संख्या में एस्केरिस उसके इंटेस्टाइन में पाया गया। मान लिया किसी आदमी के अंदर 50 एस्केरिस है तो कम से कम 50 अंडों को उसने खाया है, 5-10 ज़्यादा ही खाया है, तो निश्चित रूप से वह उसके हैबिट्स के कारण, बैड हैबिट्स के कारण जानलेवा सिद्ध होता है। तो अगर एस्केरिस की शिकायत है, लक्षण से समझ में आ रहा है, स्टूल टेस्ट में उसके एग्स दिखाई पड़ रहे हैं या एक दो वर्म स्टूल के साथ बाहर निकलते हैं, तो ऐसी स्थिति में हम अगर छोटा वर्म रहता है, पिन वर्म और हुक वर्म, तो पाइपराजाइन साइट्रेट या एसीटेट से काम चल जाता है। लेकिन बड़े वर्म बड़ी संख्या में हो तो उसके लिए एल्बेंडाजोल, मेबेंडाजोल, लिवामिसोल और लीवरमेक्टिन जैसी दवाइयों का जितना डॉक्टर जितनी मात्रा में जब जब लेने के लिए कहे लेना पड़ता है। अपने मन से इन दवाइयों का उपयोग नहीं करना चाहिए, ये थोड़े जहरीले हैं। इसका निश्चित डोज है तीन महीना में एक बार या छः महीना में एक बार, पाँच मिलीलीटर या दस मिलीलीटर का लिक्विड या टैबलेट, आधा या पूरा, ये डॉक्टर्स बताते हैं।
प्रेग्नेंट वुमेन को देना यह एकदम प्रतिबद्ध है, प्रतिबंधित है, क्योंकि यह वर्म में पैरालिसिस उत्पन्न करता है, छटपटाते हुए वर्म बाहर आता है। अगर ये वर्मिसाइड मेडिसिन खाए जाएं तो हो सकता है कि गर्भ में बच्चे के ऊपर इसका बुरा असर हो, वह बच्चा पैरालाइज हो जाए, डेथ हो जाए उसका। इसलिए प्रेग्नेंट वुमेन्स के लिए round worm की कोई दवाई तब तक नहीं दी जा सकती है जब तक कि प्रेगनेंसी टर्मिनेट नहीं कर जाए या चाइल्ड बर्थ नहीं हो जाए। तो इस तरह आपने Ascaris के विषय में डिटेल में समझा। अब अगले सेशन में हम लोग कॉमन round worm के बाद वुचरेरिया बैनक्रॉफ्टाई यानी फाइलेरिया वर्म का अध्ययन करेंगे। Thank you, thank you very much.